सो, मेरा नाम है आदर्श और अपनी फिटनेस जर्नी की शुरुआत में मैं काफ़ी पतला था, मतलब काफ़ी। और अपने उस वेट को बढ़ाने के लिए मैंने अलग अलग डाइट प्लान से लेकर अलग अलग वर्कआउट प्लान तक ऑलमोस्ट सब चीज़ें ट्राई की हैं। कुछ तो वर्क करी और कुछ बिल्कुल नहीं। और अब कट्टू तीन साल बाद मैंने फाइनली एक डिसेंट अमाउंट ऑफ वेट और मसल इंक्रीज कर लिया है। Frankly not my best physique, but उस वाले आदर्श से ट्वेंटी के जी हैवी और थर्टी के जीज खुश। और क्योंकि मैं खुद काफ़ी स्किनी था, so trust me I generally know the struggle और फ्रस्ट्रेशन जब हमारा वो वेट नहीं बढ़ता। सो इस वीडियो में मैं आपके वर्कआउट से लेकर डाइट और सप्लीमेंट्स तक के आपके सारे डाउट्स सिंपली क्लियर करने वाला हूं, ताकि आप लोग वो सेम mistakes ना करो जो मैंने की और अपनी उस आइडल फिजिक तक जल्दी पहुंच पाओ। सो, हम सबने सुना है कि वेट गेन करने के लिए हमें ज़्यादा खाना खाना होगा और उस ज़्यादा खाने को हम फिटनेस की दुनिया में कैलोरी सरप्लस कहते हैं, जिसे मैंने भी काफ़ी बार इस चैनल पे मेंशन किया है कि वेट गेन करने के लिए हमें कैलोरी सरप्लस में खाना खाना होगा, सिंपल। बट हाँ भाइयों, I know जितना सिंपली बोल दिया उतना होता नहीं, वो भी मेनली इन दो प्रॉब्लम्स की वजह से। पहली, हमारा फास्ट मेटाबॉलिज्म, कि हम कितना भी खाना खा लें हमारा वेट बढ़ता ही नहीं, और दूसरा हमारा बैड एपेटाइट, जिसकी वजह से पहली बात तो ज़्यादा खाया ही नहीं जाता, जिससे आई पर्सनली नो एक कैलोरी सरप्लस में रहना काफ़ी मुश्किल हो सकता है। I remember मैं तो लिटरली एक रोटी खाने में स्ट्रगल करता था, बट इसका भी सोल्यूशन है जिससे मुझे पर्सनली काफ़ी हेल्प मिली। Firstly, eating calorie dense foods. Calorie dense foods वो फूड्स होते हैं जो कम अमाउंट में हमें काफ़ी ज़्यादा Calories प्रोवाइड कर देते हैं, जैसे for example dry fruits, peanut butter, olive oil, paneer. क्या आपको पता है सिर्फ वन टेबल स्पून पीनट बटर या ऑलिव ऑयल से आपको ईजी हंड्रेड Calories मिल जाती हैं, या सिर्फ handful amount of dry fruits यानी आलमंड्स, कैश्यू वगैरह से सौ Calories से ऊपर, जिसे वी ऑल नो हम काफ़ी इजीली कंज्यूम कर सकते हैं। So the point is, in high calorie food options को अपनी डाइट में जरूर ऐड करो, जिससे आपको इजीली एक सरप्लस में रहने में हेल्प मिलेगी। और आपको मेरे चैनल पर ऐसी काफ़ी ईजी और टेस्टी हाई कैलोरी रेसिपीज मिल जाएंगी, वो भी उनके मैक्रोज के साथ, जिसे आप अपनी डाइट में ऐड कर सकते हो, और उनके लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में ड्रॉप कर दूंगा। बट I know अब आप बोलोगे कि वो सब तो ठीक है, बट अपने उस बैड एपेटाइट का क्या करें, क्योंकि उसी पे डिपेंड करेगी हमारी भूख, जिससे हम ज़्यादा खाना खा पाएँ। सो इन दो चीज़ों से मुझे अपने उस एपेटाइट को बिल्ड करने में हेल्प मिली। Number one, simple but important, drink a lot of water. इससे आपके पेट को ज़्यादा फूड कंज्यूम करने की हैबिट पड़ने लग जाएगी। एंड दूसरा, मेक श्योर आप अपने दिन का पहला मील जितना जल्दी कंज्यूम कर पाओ करो, जिससे आपके उस एपेटाइट का काम कंपैरेटिवली जल्दी शुरू हो जाएगा, जिससे आप बाकी के आने वाले मील्स थोड़ा और आसानी से खा पाओगे। और अपने दिन का पहला मील ईजिली और जल्दी लेने का बेस्ट ऑप्शन है एक high calorie shake. Trust me भाइयों, it is a game changer. आप खुद देखना, वन थाउजेंड Calories एक शेक की फॉर्म में लेना काफ़ी आसान होता है वन थाउजेंड Calories खाने से। इस पर मैंने काफ़ी सारी वीडियोस अपने चैनल पर डाली हुई है because I am a big fan of this. उनके लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। बट चलो इस वीडियो में मैं आपको मिलाता हूँ The Dandy Shake से, सिंपली एक जार या मिक्सी लो एंड उसमें डालो 60 grams of oats, 2 tablespoon of peanut butter, 300 ml of milk, 2 banana and 1 to 2 tablespoon of honey for extra calories and इसे सिंपली मिक्स करके पी लो। और भाइयों, इस टेस्टी डैंडी शेक से आपको इजी 1000 Calories मिल जाएंगी। I remember मैं तो ऐसे दो शेक बना के पिया करता था और सिर्फ उन्हीं से मुझे 2000 Calories से ऊपर मिल जाती थी। एंड उसके बाद मैं जो घर पे बनाया वो खाता था, जिससे मैं काफ़ी इजीली एक सरप्लस में आ जाता था। आप इसे आराम से अपने स्कूल या कॉलेज जाने से पहले जल्दी से बनाकर पी सकते हो और इसकी बेस्ट बात ही यही है, आप इसे पूरे दिन में कभी भी बिना किसी पे डिपेंड हुए खुद बनाकर पी सकते हो। And feel free to experiment with it. शुरुआत में जो पसंद है डाल दो, मतलब ओरियो, आइसक्रीम, राजमा नहीं, मतलब राजमा नहीं, but you got the point right. Start adding this dandy मतलब high calorie shake in your diet. Also muscle building के लिए we already know protein कितना इंपॉर्टेंट है। सो इस शेक से आपको इजिली 35 ग्राम से ऊपर Protein मिल जाएगा, वो भी बिना कोई एडिशनल वे Protein यूज किए। सो इस शेक से आपको वेट गेन के साथ साथ मसल बिल्डिंग में भी हेल्प मिलेगी। और मसल बिल्डिंग से आ जाते हैं हमारे जिम पर, यानी वर्कआउट रूटीन पर। और जब बात आती है एक वर्कआउट रूटीन की, सो जो मोस्ट कॉमन मिस्टेक लोग करते हैं, जो अनफॉर्चुनेटली मैंने भी की थी, वो कि एक ब्रो स्प्लिट फॉलो करके हर मसल को वीक में सिर्फ एक बार ट्रेन करना। लाइक मंडे को चेस्ट, ट्यूसडे को बैक, अगले दिन बाइसेप एंड सो ऑन। अब देखो, शुरुआत में एक ब्रो स्प्लिट फॉलो करके मुझे रिजल्ट जरूर मिले, बट जब मैंने हर मसल को वीक में दो बार ट्रेन करना शुरू किया, वो भी एक push pull leg split follow करके, तो मुझे और भी ज़्यादा बेटर रिजल्ट देखने को मिले। आप लोग एक upper body lower body split, Arnold split या फिर एक push pull leg split follow कर सकते हो। मैं पर्सनली काफ़ी वक्त से एक push pull leg split follow करता आया हूँ, जिसकी वजह से मैं हर मसल को वीक में एटलीस्ट दो बार हिट कर पाता हूँ। अगर आपको एक ट्रेनिंग रूटीन चाहिए तो मैंने एक free push pull leg split अपने चैनल पे अपलोड किया हुआ है, जिसकी प्लेलिस्ट का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। ऑल्सो एक इंपॉर्टेंट टिप, मेक श्योर आप हैवी कंपाउंड लिफ्ट्स को अपने वर्कआउट में जरूर ऐड करो, like bench press, squats, deadlifts, जिससे आप अपनी ओवरऑल स्ट्रेंथ और मसल्स को मैक्सिमाइज कर पाओगे, जिससे इवेंचुअली आपको अपनी वेट गेन जर्नी में हेल्प मिलेगी। एंड ट्रस्ट मी भाइयों, training आपकी वेट गेन जर्नी का बेस्ट पार्ट होने वाली है, जिससे you will fall in love with the process and eventually gain weight and muscles. Just make sure वही एक्सरसाइज करना जिसमें आपको मजा आए और best mind muscle connection feel हो, एंड उनमें प्रोग्रेसिव ओवरलोड के साथ प्रोग्रेस करते जाना। लाइक फॉर एग्जाम्पल, अगर आपने लास्ट टाइम बेंच प्रेस पे एट रेप्स निकाले, तो नेक्स्ट टाइम ट्राई करना आप उस सेम वेट से टेन रेप्स परफॉर्म कर पाओ, एंड इसे ही हम प्रोग्रेसिव ओवरलोड कहते हैं। एंड then eventually उसे फाइव केजीज या इवन टू पॉइंट फाइव केजीज से बढ़ाओ, जिससे you will get stronger and build more muscle mass. Trust me, it's that simple. अब थोड़ी सप्लीमेंट्स की बात कर लेते हैं, जिससे रिलेटेड जो सबसे कॉमन क्वेश्चन मुझे आता है कि क्या हम गेनर यूज करें, जिसका सिंपल आंसर है no. Trust me, it is a complete waste of money, जिसके काफ़ी टेम्पररी और काफ़ी शॉर्ट टर्म बेनिफिट्स हैं। इंस्टेड अपने घर पे खुद का एक मास gaining शेक बना के पियो, जैसा मैंने आपको पहले शो किया था, वही आपकी लॉन्ग टर्म में काम आएगा। और अगर आपका एक अच्छा बजट है तो करना ही है तो एक अच्छे वे Protein में इन्वेस्ट करो, जो एटलीस्ट आपके Protein इंटेक और रिकवरी में हेल्प करेगा। एंड then उसके बाद you can also go for creatine, जो आपकी ओवरऑल स्ट्रेंथ और मसल बिल्ड करने में हेल्प करेगा। बट प्लीज याद रखना, सप्लीमेंट्स आर सेकेंडरी। हाँ, अगर आपकी ऑलरेडी डाइट और ट्रेनिंग ऑन पॉइंट है, so only then I will suggest you can go for a whey और क्रिएटिन। और एंड में मेक श्योर आपकी स्लीप ऑन पॉइंट हो, because याद रखना कितनी भी परफेक्ट डाइट ले लो, हैवी वर्कआउट्स कर लो, उस सब का बेनिफिट आपको तभी मिलेगा जब आप रोज आठ घंटे की स्लीप ले रहे हो।
Because at the end of the day हमारी प्रोग्रेस जिम में नहीं बल्कि हमारी स्लीप में होती है। So just make sure you are getting at least eight hours of sleep every single day. So yeah, this was my complete guide to gain weight as a skinny hard gainer. I really hope मैंने हर चीज़ कवर करी जिससे आपको हेल्प मिली। आई पर्सनली नो कि वेट गेन करना कुछ के लिए काफ़ी मुश्किल हो सकता है, but we are all in this together. I know काफ़ी क्लीशे और बेसिक सा डायलॉग है, बट काफ़ी true. But if I can do it, so can you. And यार फ्रैंकली कुछ वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट और स्पेशल होती है and this was one of them, so I genuinely hope it helped. So if you found this video informative, please like the video. अगर चैनल पे नए हो और वीडियो पसंद आई so do subscribe the channel. मैं हर वीक इस पे एक फिटनेस रिलेटेड कंटेंट डालता रहता हूँ। You can also follow my Instagram, वहाँ मैं अपनी फिटनेस और लाइफ अपडेट्स डालता रहता हूँ। Also do share it with a friend ताकि उसे अपनी वेट गेन जर्नी में हेल्प मिले। And yeah just stay consistent and kill it. हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.